नमस्कार मैं हूँ सरीता क्यूबिकल दिवाली की सिरीज में आज हम क्यूब का चोथा उतार ओक्ता हेडर बनाएंगे तो इसको बनाने के लिए सबसे पहले वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो टेंप्लेट दिया है वहां से इसके पीडियो का आप जल्दी से डाउनलोड कर ले और चार्ट पेपर पर चिपका कर काट ले कर दो बनाएंगे यह लैम क्यूब का टुवल है इसका मतलब यह है कि क्यूब के अगर हम स्क्वाइर फेसे के मिट्पोंट को मिला दे तो हमें यह ओक्ताहेडरन के वर्टेक्स मिल जाते हैं यह कोंए मिल जाते हैं और जो क्यूब के कोंए हैं वहांपे हमें tail noon तो क्यूब के 8 कोने हैं, तो 8 faces हमें इसके अंदर बनते हैं, वो हम इसमें भी देख सकते हैं, यह बाहर क्यूब है, और अगर इस क्यूब के हमने mid points को मिला दिया, सभी mid points को मिला दिया, तो अंदर इसके octahedron बैठा है, और अगर हम octa के mid points को मिला दें, यह octahedron का एक side है, इ इसलिए ये एक दूसरे के डूवल्स है, क्यूब टू ओक्टा और ओक्टा टू क्यूब, और ओक्टा हेडरन के अंदर एक और बहुत ही संदर चीज आप देख सकते हैं, कि ये ओक्टा हेडरन तीन सेम स्क्वाइर फेसे से मिलकर भी बना है, ये आप ये बेस में देख रहे होगे, एक स्क्वाइर है, आप इससे भी देख सकते हैं इसको, ये एक स्क्वाइर ये है, ब्लू कलर का, एक स्क्वाइर ये पिंक कलर का, और एक ब्राउन कलर का, तो ये तीन स्क्वाइर फेसेस को अगर जोड़ दोगे, तो यह हमें octa ही मिल जाते हैं यह octahedronik platonic solid भी है यानि इसके जो सारे faces हैं वो regular faces हैं सब equilator triangles हैं और हर kona same है हर जो vertex है वो same है इसका मतलब यह है कि हर vertex पे 4 equilator triangles आके मिल रहे हैं इस vertex पे भी, इस पे भी, इस पे भी तो हमने एक platonic solid को इस तरह से काटा कि हमें दूसरा platonic solid मिल गया है ना गजब की बात